नमस्कार दोस्तों, tech scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जिस तरीके से आप इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर पढ़े हैं, बीएसएनएल की तरफ से तीन सुपर अफोर्डेबल प्लान को फाइनली shutdown कर दिया गया है फर्स्ट JANUARY 2023 से। हम ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि बीएसएनएल कंपनी की तरफ से ये प्लान को shutdown कर दिया जाए, क्योंकि इससे पहले हमें लग रहा था कि बीएसएनएल ये सारे प्लान्स को एज ओपन मार्केट प्लान अभी लॉन्च कर दिया है। क्या है ये प्लान, किस तरीके का बेनिफिट्स आपको मिल रहा है, किस जगह के अंदर ये सारे प्लान्स आप यूज़ कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बीएसएनएल कंपनी की बात करता हूं तो बीएसएनएल भारत के अंदर 4G सर्विस अभी तक तो लॉन्च नहीं किया, लेकिन बहुत ही जल्दी लॉन्च कर देंगे, हम आशा कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसा आर्म है बीएसएनएल के पास जो बीएसएनएल पूरे भारत के अंदर थर्ड लार्जेस्ट है, जो है broadband आर्म। रिलायंस जियो और एयरटेल ने बीएसएनएल को टक्कर दे दिया है, बीएसएनएल को एक्सिड कर लिया है। अभी बीएसएनएल थर्ड पोजीशन के अंदर आ चुका है अपने भारत फाइबर सेगमेंट के अंदर। अभी देखिए बीएसएनएल कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो पिछले साल के इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट करने के लिए, मतलब 2022 के इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट करने के लिए इंडिपेंडेंस डे वाले ऑफर को लॉन्च किया गया था बीएसएनएल की तरफ से, जहां पर टोटल दो प्लान को लॉन्च किया गया था। एक था दो सौ पचहत्तर रुपये और एक था सात सौ पचहत्तर रुपये। अब ये जो दो सौ पचहत्तर रुपये वाले प्लान है, इसके अंदर भी आपको दो तरीके का बेनिफिट्स प्रोवाइड किया जा रहा था। तो ये दो प्लान को फाइनली shutdown कर दिया गया है। तो अगर आप एक बीएसएनएल के broadband के ग्राहक है तो अभी आप क्या कर सकते हैं, आने वाले टाइम के अंदर क्या कुछ आप करेंगे, क्योंकि आप तो ऑलरेडी ग्राहक बन चुके हैं और broadband के अंदर ऐसा नहीं है कि आप हर एक दिन जो है वो अपने, अ, सर्विस प्रोवाइडर को चेंज करेंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दो सौ पचहत्तर रुपये वाले प्लान के अंदर आपको मिलते क्या कुछ है। देखिए ये दोनों प्लान नए यूजर्स के लिए था, पुराने यूजर्स के लिए नहीं था। अगर आप एक नया भारत फाइबर का कनेक्शन लेना चाहते हैं तो ये दो प्लान में से किसी भी प्लान को चूज कर सकते हैं। पहला जो प्लान है दो सौ पचहत्तर रुपये वाले प्लान, तो इस प्राइस पॉइंट के अंदर आपको पूरे पचहत्तर दिन का वैलिडिटी दिया जा रहा था, तीन हज़ार तीन सौ जीबी डेटा भी प्रोवाइड किया जा रहा था। अगर मैं स्पीड की बात करता हूं तो बीएसएनएल कंपनी की तरफ से दो तरीके का स्पीड ऑप्शंस दिया जा रहा था। नंबर वन, अगर आप थर्टी एमबीपीएस वाले स्पीड को चूज करते हैं तो आपके वैलिडिटी पचहत्तर दिन तक रहते हैं, और अगर आप सिक्सटी एमबीपीएस वाले प्लान को चूज करते हैं तो आपके वैलिडिटी तीस दिन तक रहते हैं। मतलब जब आप प्लान को लेंगे तभी आप बता देंगे कि आप कौन से सेगमेंट के अंदर जाना चाहते हैं। अगर आपको स्पीड कम चाहिए तो आपको वैलिडिटी काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे, स्पीड आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो वैलिडिटी कम हो जाएंगे। तो ये प्लान मिल रहा था। उसी के साथ अनलिमिटेड फ्री कॉलिंग भी दिया जा रहा था, जो लैंडलाइन कनेक्शंस आते हैं उसके साथ। सेकेंड जो प्लान है वो है सात सौ पचहत्तर रुपये वाले प्लान। अभी इस प्लान के अंदर भी आपको मेनली पूरे पचहत्तर दिन का वैलिडिटी मिल रहा था, दो हज़ार जीबी डेटा दिया जा रहा था और एक सौ एमबीपीएस का स्पीड प्रोवाइड किया जा रहा था। उसी के साथ आपको फ्री लैंडलाइन कॉलिंग का भी सुविधा यहाँ पर दिया जा रहा था। तो ये जो दो प्लान बीएसएनएल की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा था, ये दो प्लान को फाइनली shutdown कर दिया गया है बीएसएनएल कंपनी की तरफ से। तो अभी आप सबसे सस्ता कौन सा प्लान को रिचार्ज करवा सकते हैं? अभी तीन सौ उनतीस रुपये वाला एक प्लान है भारत फाइबर सेगमेंट के अंदर, तीन सौ उनतीस रुपये, जहाँ पर ट्वेंटी एमबीपीएस का स्पीड आपको मिलते हैं, एक हज़ार जीबी डेटा आपको दिया जाता है विथ फ्री कॉलिंग।
तो सबसे मिनिमम प्लान जो है वो आप यही रिचार्ज कर सकते हैं। अगर आप ये सोचकर बीएसएनएल के अंदर आए थे कि उनके अंदर प्लान्स का प्राइस काफ़ी सस्ते हैं, अभी भी बाकी कंपनियों से काफ़ी सस्ते हैं अगर आप तीन सौ उनतीस रुपये वाले प्लान को चूज़ करते हैं। वरना अगर आप स्टैंडर्ड प्लान के साथ जाना चाहते हैं तो चार सौ उनचास के अंदर जा सकते हैं, जहाँ पर थर्टी एमबीपीएस का स्पीड और तीन हज़ार तीन सौ जीबी डेटा। या अगर आप चाहें कि चार सौ निन्यानवे रुपये के साथ जाना तो भी जा सकते हैं, जहाँ पर आपको फोर्टी एमबीपीएस का स्पीड और तीन हज़ार तीन सौ जीबी डेटा और दोनों के साथ आपको कॉलिंग का सुविधा, फ्री अनलिमिटेड लैंडलाइन कॉलिंग का सुविधा दिया जा रहा है। मेक श्योर कोई भी प्लान्स के साथ आपको किसी भी तरीके का ओटीटी बेनिफिट्स नहीं दिया जा रहा है। अगर आपको ओटीटी बेनिफिट्स चाहिए तो थोड़ा प्राइसिंग आपको यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा, फिर अगर आपको ओटीटी बेनिफिट्स मिलेंगे। तो अगर आप एक बीएसएनएल के भारत फाइबर के ग्राहक है तो दो बहुत ही ज़बरदस्त प्लान को कंप्लीटली shutdown कर दिया गया है। मिनिमम रिचार्ज इसके बाद आप कर सकते हैं तीन सौ उनतीस रुपये, वरना तीन सौ निन्यानवे रुपये, चार सौ उनचास रुपये या चार सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान भी आपके सामने अवेलेबल है। तो आप कौन से प्लान के साथ जाना चाहते हैं आपके बजट के हिसाब से आप खुद ये ठीक कर सकते हैं। तो ये सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBSCRIBE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।